इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आप IGNOU से बैचलर ऑफ आर्ट्स या फिर बैचलर ऑफ आर्ट्स का कोई भी ऑनर्स प्रोग्राम करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। Admission से लेकर के प्रोग्राम कंप्लीट करने तक का पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। जैसे कि आपको Admission कैसे और कब लेना होता है, Admission लेने के बाद आपका एग्जाम कब होता है, असाइनमेंट कब सबमिट करना होता है, किताबें आपको कब दिया जाता है, क्लासेस कब होता है, साथ ही में जब आप Admission लेते हैं तो आपको किस तरीके से सब्जेक्ट वगैरह सेलेक्ट करना होता है, फर्स्ट ईयर में आपके पास क्या क्या सब्जेक्ट रहता है और सबसे इंपॉर्टेंट प्रोग्राम कंप्लीट करने के बाद आपको क्या क्या चीजें दिया जाता है। तो इन सभी चीजों के बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इस वाले वेबसाइट पर आ जाना है, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। यहाँ पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सर्च का, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप इस तरीके से बैचलर लिखेंगे तो बैचलर डिग्री के जितने भी प्रोग्राम अवेलेबल है जिनमें आप Admission ले सकते हैं जो IGNOU आपको ऑफर करता है वो सभी यहाँ पर फिल्टर होकर के आ जाएगा। किसी भी प्रोग्राम में अगर आप Admission लेना चाहते हैं तो पहले आपको ये देखना होगा कि उस प्रोग्राम में Admission लेने के लिए आपके पास क्या योग्यता होना चाहिए, जिसके लिए यहाँ आप रीड मोर पर क्लिक करेंगे और नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको eligibility वाले सेक्शन में बता दिया जाता है कि इस प्रोग्राम में Admission लेने के लिए आपके पास क्या जरूरी योग्यता होना चाहिए। बाकी का जो चीज है वो मैं आपको पीपीटी के माध्यम से समझाता हूं, फिर आपको काफी अच्छे से बारीकी से पता चल जाएगा। पहले हम बात करते हैं Admission Process के बारे में कि अगर आप Admission लेना चाहते हैं किसी भी बैचलर डिग्री प्रोग्राम में तो आप कैसे Admission ले सकते हैं। तो जब भी Admission का फॉर्म आता है, Admission का फॉर्म कब आता है वो अभी आगे आपको वीडियो में पता चल जाएगा। सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, जिसके लिए जो लिंक आएगा तो यहाँ पर इस तरीके से लिखा हुआ रहेगा click here for new registration, इस पर आपको क्लिक करना होता है। जब भी Admission का फॉर्म आता है तो ये स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म रहता है। यहाँ पर आपको अपना बेसिक सा डिटेल्स डालने के बाद एक अकाउंट क्रिएट करना होता है और रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो उसके बाद पूरा Admission का फॉर्म फिलअप करना होता है और जो भी जरूरी डॉक्यूमेंट्स रहते हैं वो आपको ऑनलाइन अपलोड करना होता है। Admission लेने के लिए आपके पास क्या क्या जरूरी डॉक्यूमेंट्स रहना चाहिए उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं, इसमें आपको डिटेल में पता चल जाएगा। और फिर जो भी डॉक्यूमेंट आप ऑनलाइन अपलोड करते हैं उसको वेरीफाई किया जाता है कि वो असली है या फिर नकली है। जब सब कुछ सही रहता है तो आपका Admission कंफर्म हो जाता है। बाकी Admission का फॉर्म वगैरह किस तरीके से फिलअप करना होता है, जब Admission का फॉर्म आ जाएगा यानी कि जब Admission स्टार्ट हो जाएगा तो मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। अब बात कर लेते हैं कि IGNOU में जो Admission है वो कब स्टार्ट होता है। तो IGNOU में जितने भी प्रोग्राम आपको दिए जाते हैं, जितने भी प्रोग्राम Admission के लिए ऑफर किए जाते हैं, उन सभी में जो Admission है एक तो जुलाई में होता है और एक जनवरी में होता है। वहीं बात करें कि जुलाई सेशन का जो Admission है ये कब से स्टार्ट होता है, तो ये नॉर्मली क्या होता है कि मई के लास्ट वीक से स्टार्ट कर दिया जाता है और अगर मई के लास्ट वीक से स्टार्ट नहीं होता है तो जून के फर्स्ट वीक से ही Admission स्टार्ट कर दिया जाता है जुलाई सेशन का। और जो आपका जनवरी सेशन का Admission रहता है वो नॉर्मली क्या होता है कि दिसंबर में स्टार्ट होता है और इसमें ज्यादातर चांस रहता है कि दिसंबर के लास्ट वीक तक जो Admission है वो स्टार्ट हो जाता है जनवरी सेशन का। तो दोनों में से कोई भी सेशन में आप Admission ले सकते हैं। बात करते हैं कि जब आप Admission का फॉर्म वगैरह फिलअप करते हैं तो क्या इसमें आपको एंट्रेंस वगैरह भी देना होता है या फिर नहीं। तो इसका सिंपल सा आंसर है नहीं। बैचलर डिग्री के किसी भी प्रोग्राम में आप Admission लेते हैं, चाहे वो बीएसजी हो गया या फिर बीए का कोई भी ऑनर्स का प्रोग्राम हो गया, तो उसमें आपको Entrance Exam नहीं देना होता है, आपका डायरेक्ट Admission हो जाता है। सिवाय जो आपका बीएड यानी कि बैचलर ऑफ एजुकेशन प्रोग्राम है उसमें आपको एंट्रेंस देना होता है, इसके अलावा और किसी में एंट्रेंस नहीं देना होता है। और जब IGNOU में आपका Admission सफलतापूर्वक हो जाता है, आपका डॉक्यूमेंट वगैरह वेरीफाई हो जाता है, तो आपका Admission कंफर्म हो जाता है। उसके बाद आपको ऐसा एक ID Card दिया जाता है। इस ID Card को आपको प्रिंट करवाना होता है और लेमिनेट करवा करके रखना होता है। जब आप एग्जाम देने के लिए जाते हैं या फिर क्लासेस के लिए जाते हैं या फिर असाइनमेंट सबमिट करने के लिए जाते हैं तो पहले आपको यही दिखाना होता है, उसके बाद ही आपको स्टडी सेंटर या फिर एग्जाम सेंटर में एंट्री दिया जाता है। यानी कि ID Card से ही आपकी पहचान होगी, तो ये संभाल करके रखना जरूरी होता है। और अब हम बात कर लेते हैं प्रोग्राम के बारे में। तो बैचलर डिग्री के मैंने जितने भी प्रोग्राम आपको दिखाए हैं, जिनका मैंने आपको स्टार्टिंग में ही लिस्ट दिखा दिया था, तो ये सभी जो प्रोग्राम है वो तीन साल का है। तीन साल में आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं। जब आप Admission लेते हैं तो आपका जो Admission है वो छह साल तक वैलिड रहता है। बीच में अगर आप छह महीना या फिर एक साल पढ़ाई को छोड़ देते हैं तो छह साल तक आपका Admission वैलिड रहता है। बाद में आप अपना पढ़ाई वहीं से स्टार्ट कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन मिनिमम जो प्रोग्राम का ड्यूरेशन है वो है तीन साल। तीन साल में आप इसको पूरा कर सकते हैं। और बात करें कि जब आप Admission का फॉर्म फिलअप करेंगे तो ये जो प्रोग्राम है ये आपको इंग्लिश मीडियम में भी ऑफर किया जाएगा और हिंदी में भी। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको इंग्लिश से करना चाहते हैं या फिर हिंदी से करना चाहते हैं। जब Admission का फॉर्म फिलअप करेंगे तो वहां पर आपसे ये चीजें पूछा जाएगा। बात करते हैं कि जो बैचलर डिग्री प्रोग्राम है इसमें आपको क्या क्या सब्जेक्ट दिया जाता है। तो जब आप Admission का फॉर्म फिलअप करेंगे तो यहाँ पर ये आपको जितने भी सब्जेक्ट यहाँ पर दिख रहे हैं, जैसे कि anthropology, economic history, political science, psychology, public administration और यहाँ पर ये जितने भी प्रोग्राम आपको दिखते हैं ये सभी आपको Admission पोर्टल पर दिखाया जाएगा। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर जितने भी सब्जेक्ट आपको दिखते हैं तो इसमें से दो कंपलसरी सब्जेक्ट आपको सेलेक्ट करने होते हैं और बाकी का जो सब्जेक्ट रहता है वो आपका इलेक्टिव रहता है। तो वो भी आपको यहाँ पर जब आप Admission का फॉर्म फिलअप करते हैं तो वहां पर आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट करने होते हैं। टोटल आपको फर्स्ट ईयर में आठ सब्जेक्ट दिए जाते हैं। जब आप Admission का फॉर्म फिलअप करेंगे तो किस तरीके से आपको सब्जेक्ट वगैरह सेलेक्ट करना होगा वो मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। अब बात करते हैं कि जब आप Admission का फॉर्म फिलअप करेंगे तो जो Admission Fees रहता है वो कितना रहता है, इसको आप कैसे चेक करेंगे। तो उसके लिए भी आपको इसी वाले वेबसाइट पर आ जाना है। इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है और आप जिस भी प्रोग्राम में Admission लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा रीड मोर का।
इस पर आपको क्लिक करना होता है, जिसकी मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको फीस बता दिया जाता है कि पर ईयर या फिर पर सेमेस्टर आपको कितना फीस देना होता है। और ये जो फीस रहता है ये हर साल ही बढ़ता रहता है, किसी बार जो है सौ रुपये बढ़ जाता है, किसी बार जो है दो सौ रुपये बढ़ जाता है। तो लेटेस्ट फीस जो है वो आपको इस वाले वेबसाइट पर ही पता चल जाएगा। ये हमेशा ही हर साल ही अपडेट होता रहता है। तो किसी भी प्रोग्राम का जो फीस है वो आप यहीं पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं। और अब बात करते हैं कि जो आपका फर्स्ट ईयर रहता है इसमें आपका कितना सब्जेक्ट रहता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया फर्स्ट ईयर में, जैसे कि ये मैं आपको बैचलर ऑफ आर्ट्स का ही दिखा रहा हूं, तो फर्स्ट ईयर में आपको टोटल आठ सब्जेक्ट दिए जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया था आपको दो कंपलसरी सब्जेक्ट सेलेक्ट करने होते हैं। तो जैसे कि इन्होंने सेलेक्ट कर रखा है हिंदी का, तो हिंदी का अगर आप एक कंपलसरी सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे तो उसके साथ आपको एक और दिया जाएगा, यानी कि दो हो गया। और जो दूसरा हो गया, जैसे कि दूसरा मान लीजिए कि आप हिस्ट्री का सब्जेक्ट लेते हैं कंपलसरी, तो उसके साथ आपको एक और कंपलसरी सब्जेक्ट दिया जाएगा। और बाकी जो चार रहेगा वो रहेगा आपका इलेक्टिव। और ये कितने क्रेडिट का रहता है वो यहाँ पर बता दिया जाता है। IGNOU में आपको क्रेडिट कंप्लीट करने होते हैं। फर्स्ट ईयर में आपका चौवालीस क्रेडिट रहता है और जैसे ही आप इसको कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो जाता है। और ये कंप्लीट कैसे होता है, जब आप अपना असाइनमेंट और थ्योरी ये सब सही टाइम पर करते हैं तो ये जो आपका क्रेडिट है ये अपने आप ही कंप्लीट होता रहता है। और अब हम बात कर लेते हैं एग्जाम के बारे में, क्योंकि कोई भी कहीं भी Admission लेता है तो उसका पहला ही सवाल रहता है कि मेरा एग्जाम कब होगा, तो वो भी मैं आपको बता देता हूं। बैचलर डिग्री के जितने भी सीबीसीएस बेस्ड प्रोग्राम है, यानी कि चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, यानी कि यहाँ पर बैचलर लिखने के बाद यहाँ पर ये आपको जितने भी सब्जेक्ट दिखते हैं ये सभी जो है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के अंतर्गत आते हैं। तो ये सभी जो प्रोग्राम है वो है आपका ईयरली बेस्ड। और ईयरली बेस्ड प्रोग्राम में क्या रहता है कि जब आप Admission लेते हैं तो उसके एक साल बाद आपको एग्जाम देना होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मान लीजिए कि आपने Admission लिया है जनवरी में, तो आपका एग्जाम एक साल बाद दिसंबर में होगा। जैसे कि मान लीजिए कि आप Admission लेते हैं जनवरी 2024 में, तो आपका जो फर्स्ट ईयर का एग्जाम है वो होगा आपका दिसंबर 2024 में। और यहाँ पर भी आप एक चीज को देख करके कंफ्यूज हो सकते हैं। ये जो आपको Admission का एप्लीकेशन फॉर्म दिया जाता है जिस पर आपका सब्जेक्ट लिखा हुआ रहता है, तो इस पर देखेंगे तो यहाँ पर सेमेस्टर वन भी लिखा रहेगा और सेमेस्टर टू भी लिखा रहेगा। तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपका फर्स्ट और सेकंड दोनों ही सेमेस्टर का एग्जाम एक साथ ही होगा और असाइनमेंट भी आपको एक साथ ही बना करके सबमिट करना होगा। इसके अलावा IGNOU में यह भी होता है कि आप जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहते हैं पहले आपको उनका एग्जाम फीस भी सबमिट करना होता है।
और IGNOU में जो एग्जाम है वो दो सेशन में होता है, एक जून में और एक दिसंबर में। और वहीं बात करें कि एग्जाम फॉर्म जो होता है ये कब आता है, तो जून एग्जाम के लिए जो आपका एग्जाम फॉर्म है वो मार्च में आ जाता है। मार्च में आपको एग्जाम फीस सबमिट करना होगा जून में एग्जाम देने के लिए। और जो दिसंबर सेशन का एग्जाम है इसके लिए जो एग्जाम फॉर्म है IGNOU के तरफ से सितंबर में जारी किया जाता है। अगर आपको दिसंबर में एग्जाम देना है तो आपको सितंबर में ही एग्जाम फीस ऑनलाइन सबमिट करना होगा। और IGNOU में यह भी होता है कि आप जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहते हैं पहले आपको उनका असाइनमेंट बना करके भी सबमिट करना होता है। अब असाइनमेंट का क्वेश्चन पेपर कैसे, कहाँ से डाउनलोड करना होता है और असाइनमेंट आपको कैसे बनाना होता है, ये सब चीजें मैं आपको बताने लगा तो वीडियो का साइज जो है काफी ज्यादा बड़ा हो जाएगा। तो इन टॉपिक के रिगार्डिंग मैं अलग से वीडियोस को अपलोड कर दूंगा। फिलहाल बात करते हैं कि आपको असाइनमेंट कब सबमिट करना होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया एग्जाम दो सेशन में होता है, एक जून में और एक दिसंबर में। तो जून एग्जामिनेशन के लिए जो आपको असाइनमेंट है वो मार्च में सबमिट करना होता है और लास्ट डेट रहता है इकतीस मार्च। और वहीं बात करें दिसंबर एग्जाम के बारे में तो दिसंबर एग्जामिनेशन के लिए जो आपको असाइनमेंट है वो सितंबर में सबमिट करना होता है और लास्ट डेट रहता है तीस सितंबर। हालांकि ये जो लास्ट डेट रहता है इसको एक्सटेंड कर दिया जाता है, जिसे कि इकतीस मार्च से बढ़ा करके अप्रैल कर दिया जाता है और इसे तीस सितंबर से बढ़ा करके अक्टूबर कर दिया जाता है। उसके बाद फिर हम बात कर लेते हैं बुक्स के बारे में, यानी कि किताबों के बारे में। तो जब आप Admission ले लेते हैं तो उसके बाद जो आपका स्टडी मटेरियल है यानी कि जो किताबें हैं वो बाई पोस्ट आपका जो भी IGNOU में रजिस्टर एड्रेस रहता है यानी कि Admission के वक्त जो भी एड्रेस आप देते हैं उस एड्रेस पर पहुंचा दिया जाता है। इसके अलावा क्या है कि जो पीडीएफ फॉर्मेट का बुक है वो आप ई ज्ञान कोश वेबसाइट से डाउनलोड भी कर सकते हैं। और साथ ही में IGNOU का एक मोबाइल एप्लीकेशन है जिसका नाम है ई कंटेंट, यहाँ से भी आप किताबों को पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। और अब हम बात करते हैं कि जब आप Admission ले लेते हैं तो आपका जो क्लासेज है वो कब होता है। तो जो आपका क्लासेज है ये तो आपका या तो ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा। अब जैसे भी होगा आपको पता कैसे चलेगा, तो जब आप Admission लेंगे तो वहां पर क्या रहता है कि आपको एक रीजनल सेंटर सेलेक्ट करना होता है, यानी कि IGNOU का सेंटर सेलेक्ट करना होता है। यानी कि IGNOU से रिलेटेड आपको कोई भी समस्या रहता है तो उसके लिए जो रीजनल सेंटर रहता है उनसे आपको कॉन्टेक्ट करना होता है। तो इनका सभी का जो है वेबसाइट भी रहता है। तो जो क्लासेस का इंफॉर्मेशन है वो रीजनल सेंटर के वेबसाइट पर आपको प्रोवाइड करा दिया जाता है। आपका क्लासेज ऑनलाइन हो या फिर ऑफलाइन हो, वहां पर आपको शेड्यूल दे दिया जाता है। और साथ ही में ये जो इन्फॉर्मेशन है आपके ईमेल आईडी पर, जो भी ईमेल आईडी आप Admission के वक्त देंगे उस पर भी सेंड कर दिया जाता है। इसके अलावा क्या है कि जो ई ज्ञान कोश वेबसाइट है यहाँ पर पहले से ही रिकॉर्डेड वीडियोस का आपको क्लासेस का वीडियो मिल जाएगा, तो आप उनको भी देख सकते हैं और आप अपना पढ़ाई कंटिन्यू रख सकते हैं।
ये है ई ज्ञान कोश वेबसाइट, यहाँ से आप किताबों को डाउनलोड भी कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए IGNOU यूट्यूब वीडियोस, यहाँ पर पहले से रिकॉर्डेड वीडियोस भी है, ये भी वीडियो है, ये भी वीडियो है, ये भी वीडियो, ये भी वीडियो है, इनको आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अब हम बात करते हैं री रजिस्ट्रेशन के बारे में कि आखिर ये क्या होता है। तो अगर मैं आपको इसको आसान से शब्दों में बताऊं तो एक क्लास से दूसरे क्लास में Admission को IGNOU में री रजिस्ट्रेशन कहा जाता है। जैसे कि आप फर्स्ट ईयर में हैं और जब सेकेंड ईयर में Admission ले लेंगे तो उसको री रजिस्ट्रेशन कहा जाता है। बात करते हैं कि ये आपको कब करवाना होता है। तो जब आप IGNOU में Admission लेते हैं तो उसके एक साल बाद ईयरली बेस्ड प्रोग्राम के लिए आपको Admission लेना होता है। यानी कि जब आप Admission लेंगे, जैसे कि मान लीजिए कि आपने जनवरी 2024 सेशन में Admission लिया है तो उसके एक साल बाद जनवरी 2025 सेशन में आपको सेकेंड ईयर में Admission लेना होगा। और ये सब कैसे होता है वो मैं आपको अलग अलग वीडियो के माध्यम से टाइम टू टाइम गाइड करता रहूंगा। इसके अलावा क्या होता है कि जैसे कि मैंने आपको बताया IGNOU में जो री रजिस्ट्रेशन है, यानी कि जो एक क्लास से दूसरे क्लास में Admission होता है, इसको री रजिस्ट्रेशन कहा जाता है। और इसमें यह भी है कि मान लीजिए कि आप फर्स्ट ईयर का एग्जाम देते हैं और एग्जाम में फेल हो जाते हैं, या फिर आप फर्स्ट ईयर का एग्जाम देते ही नहीं है लेकिन एक साल कंप्लीट हो गया है तो आपको सेकेंड ईयर में Admission दे दिया जाएगा। भले ही आपने एग्जाम दिया हो ना दिया हो, या फिर आप एग्जाम में फेल हो जाते हैं तो भी आप सेकेंड ईयर में Admission ले सकते हैं, जो कि IGNOU की ये एक काफी अच्छी बात है। और जो एग्जाम वगैरह आपका रह जाता है या फिर जिसमें आप फेल हो जाते हैं वो एग्जाम आप उससे अगले सेशन में दे सकते हैं, यानी कि छह महीना बाद। और अब हम बात करते हैं कि जब IGNOU से आप अपना प्रोग्राम कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद फिर आपको क्या क्या मिलता है। तो प्रोग्राम कंप्लीट करने के बाद सबसे पहले आपको एक ऐसा मार्कशीट दिया जाता है और उसके बाद फिर आपका कॉन्वोकेशन होता है। और कॉन्वोकेशन में ये रहता है कि जब कॉन्वोकेशन आपका हो जाता है तो ऐसा आपको ओरिजिनल डिग्री दिया जाता है और इस डिग्री को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। कैसे होता है चैनल पर आपको डिटेल में वीडियो मिल जाएगा। और उसके बाद जो आपका रीजनल सेंटर है वहां पर कॉन्वोकेशन होगा, वहां पर आप जा सकते हैं, तो वहां पर आपको हैंड टू हैंड ये जो डिग्री है ये दे दिया जाता है। लेकिन अगर आप वहां पर नहीं जाते हैं, फीस को सबमिट कर देते हैं, तो जो डिग्री है ये बाई पोस्ट आपके घर पर भेज दिया जाता है। और प्रोग्राम कंप्लीट करने के बाद ये जो मार्कशीट है ये भी आपके घर पर भेज दिया जाता है और मार्कशीट के साथ एक ऐसा प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी आपको दिया जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। और अगर आपको अपडेट इंस्टेंटली चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में विस्तार से आप बता सकते हैं।